हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फिर से आ गई हूँ यूजफुल सी tips and trick video लेकर। छोटी छोटी जो ट्रिक्स होती हैं हमारे काम को बेहद आसान बना देती है, तो ऐसी ही यूजफुल आइडियाज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ। वीडियो को एंड तक जरूर से देखेगा और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो थोड़ी सी भी यूजफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। पहली ट्रिक हमारी मानसून को लेकर है। बरसात के सीजन में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम कपड़े सुखाने में होती है। जब लगातार बारिश पड़ती है ना, तो हमारी समझ में बिल्कुल भी नहीं आता कि हम कपड़ों को कहाँ सुखाएं। और देखिए, हम दीवार में कील गाड़ नहीं सकते कि दीवार ख़राब हो जाती है। तो आप ये छोटा सा काम कर लीजिएगा। हमें दो हैंगर ले लेने हैं और रबर बैंड हम सबके घर में पड़े ही रहते हैं, तो इस तरह के रबर बैंड ले लेना है और हैंगर में कुछ इस तरह से देखिए गांठ लगा देनी है रबर बैंड की, ये अच्छे से लॉक हो जाएगा कुछ इस तरह से। तो देखिए, पहले तो मैंने इसमें चार रबर बैंड यूज़ की थी, लेकिन मैंने इसमें एक निकाल दी थी क्योंकि मुझे इसमें स्पेस चाहिए था। तो इस तरह से मैंने चार रबर बैंड लगा दी है और ऐसे ही सेम मैं दूसरे हैंगर में लगा लूँगी। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने दोनों हैंगर में रबर बैंड को लगा लिया है। अब हमें करना क्या है फ्रेंड्स, इस तरह की जो डोरी हम जिस पे कपड़े सुखाते हैं, बस वो डोरी ले लेनी है और हमें रबर बैंड में इस तरह से गांठ लगाकर इसकी लेंथ हमें इतनी रखनी है कि जि-, जितनी लंबाई में हम इसको हैंग करेंगे। तो पहले तो हम इस साइड लगा देंगे और फिर हम लंबाई नापने के बाद हम दूसरे हैंगर में गांठ लगा देंगे। तो देखिए, कुछ इस तरह से हमें लगा देना है। जब मैं आपको इसको हैंग करके दिखाऊंगी तो आप अच्छे से समझ जाएंगे कि मैंने ये किस तरह से किया है। तो ये देख सकते हैं, दोनों हैंगरों में मैंने लगा दिया है। आप देखिए, मैं हॉल में कपड़े सुखाने वाली हूँ और यहाँ पर कील बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं क्या करने वाली हूँ, ये जो पर्दे के जो पाइप आते हैं, यहाँ पर मैं हैंगर को हैंग करने वाली हूँ। एक साइड में, दूसरी साइड भी मैं पाइप में ही लगा दूंगी। ये देख सकते हैं आप। तो ये इसकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा हो गई है और काफ़ी सारे कपड़े इसमें सूख जाएंगे। फ्रेंड्स, जब भी आपको लगे कि बहुत लगातार बारिश पड़ रही है और कपड़े सुखाने की जगह बिल्कुल भी नहीं है, तो आप इस तरह से दो चीज़ों का यूज़ कर कर ढेरों कपड़े सुखा सकते हैं। तो देख सकते हैं, मैंने इनको अच्छे से हैंग कर लिया है और कपड़े भी सुखा दिए हैं। आप देख सकते हैं कितने सारे कपड़े एक साथ सूख जाते हैं और पंखा चला दिया था और सारे कपड़े मेरे सूख गए थे। उम्मीद करती हूँ यह आइडिया आपको बेहद पसंद आया। आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। बारिश के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है कपड़े सुखाने में। अगर आप ये ट्रिक को अपना लेंगे तो आपको प्रॉब्लम बिल्कुल होने वाली नहीं है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अगली यूज़फुल टिप देख लेते हैं। अगली टिप हमारी फॉइल पेपर के रोल को लेकर है। जब ये रोल खाली हो जाता है तो ये जाता है सीधा डस्टबिन में, लेकिन इसका इतना अच्छा यूज़ मैं आपको बताऊंगी, ये देखने के बाद आप इसको डस्टबिन में तो बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। तो देखिए करना क्या है, जो हमारे पास ज्वेलरी होती है, बहुत सी ज्वेलरी ऐसी होती है जिनको हम बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते हैं, जैसे कि ये वाली मैं इसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करती हूँ, तो आज मैं इसका बहुत ही अच्छा सा यूज़ करने वाली हूँ। तो ये दोनों चीज़ मैंने ले ली है। अब हमें करना क्या है, देखिए इस तरह के हुक ले लेने हैं और इस पाइप में हमें डाल देने हैं। जितने हमें हुक चाहिए उतने मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये देखिएगा मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब ये जो हमारी चैन है वो हम इसके अंदर डाल देंगे। मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही काम की ये चीज़ है फ्रेंड्स, आपके बेहद काम आने वाला है। तो देखिए चैन मैंने इसके अंदर डाल दी है, दूसरी साइड से जब निकल जाए तो फिर इस तरह से हमें इसको लॉक कर देना है और लॉक करने के बाद ये मिनटों में हमारा वॉल हैंगिंग बनकर तैयार हो गया है। आप इसमें अपने स्टोल, दुपट्टे, अपने बैग भी इसमें हैंग कर सकते हैं। ये देखिएगा बहुत ही अच्छा सा दिखने में भी बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। आप चाहें तो इस पर कलर भी कर सकते हैं और अपने मनपसंद के मुताबिक इसको डेकोरेट भी कर सकते हैं। तो ये मैंने देखिए हैंग कर दिया है और मैंने इसमें अपने स्टॉल हैंग किए हैं। आप चाहें तो इसमें पर्स भी हैंग कर सकते हैं, ज्वेलरी भी हैंग कर सकते हैं। बेहद काम की ये चीज़ है। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स यह आइडिया भी आपको बेहद पसंद आया होगा। तो चलिए फ्रेंड्स अगली यूज़फुल टिप देख लेते हैं। अगली टिप हमारी बच्चों की पैंट को लेकर है। इस तरह की जीन्स की पैंट की जो चैन होती है वो बहुत ही ज़्यादा लूज़ हो जाती है। जब पहनते हैं तो ये बार-बार इस तरह से खुलती है। तो फ्रेंड्स अगर ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप इस छोटा सा काम को कर लीजिएगा, बिल्कुल भी प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स करना क्या है, इस तरह के छल्ले का हमें यूज़ करना है। यहाँ पर इस एक छल्ला ले लेना है और छल्ले को ये जो चैन का रनर है इसके होल में हमें डाल देना है। और इसको डालने के बाद जब हम बच्चे को पैंट पहनाते हैं, पैंट पहनाकर इस तरह से इसको बंद कर कर और इस छल्ले को हम बटन में कुछ इस तरह से हैंग कर देंगे। तो इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छे से ये देखिए लॉक हो जाएगा, बिल्कुल भी निकलने वाला नहीं है, चैन बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। तो आप ये छोटा सा काम ज़रूर से कर लीजिएगा, बहुत ही यूज़फुल है। उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स यह आइडिया आपको बेहद पसंद आया होगा। कौन सी टिप्स आपको ज़्यादा बेहतर लगी कमेंट बॉक्स में मेरे से ज़रूर शेयर कीजिएगा। और फ्रेंड्स आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ऐसी useful tips मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.